या देवी सर्वभूतेषु स्वस्ति रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। जन्म तिथि से जाने सरकारी नौकरी योग या बिजनेस, या आप दोनों करेंगे। जय माता दी। आप सभी का आपके अपने चैनल Astrofriend Anshu में स्वागत है। मैं डॉक्टर अंशु गुप्ता आज के इस वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ। बहुत से लोग मेरे से पूछते हैं कि मैम हम बहुत कंफ्यूज हैं, जॉब करें या बिजनेस करें। जॉब करें तो कौन सी करें, बिजनेस करें तो क्या करें, कौन सी फील्ड को चूज़ करें, कुछ समझ नहीं आ रहा है। तो जैसे वो लोग मेरे से पूछते हैं, ऐसे ही बहुत सारे लोग भी अपने कैरियर को लेकर कंफ्यूज होंगे। इसीलिए आज ये वीडियो बना रही हूँ, जिससे आप स्वयं अपनी जन्मतिथि से जान सकते हैं कि आप जॉब करेंगे या बिजनेस। जॉब करेंगे तो कौन सी फील्ड में जॉब करेंगे। तो आइए जानते हैं जन्मतिथि से हम कैसे जान सकते हैं कि हम कौन सी फील्ड, कौन सा कैरियर अपना सकते हैं। इसके लिए चाहिए हमें आपकी अपनी डेट ऑफ बर्थ। एक पेपर पे अपनी डेट ऑफ बर्थ लिखिए, डेट, मंथ और ईयर। अब आपने अपना ड्राइवर नंबर निकालना है, यानी कि आपने अपना मूलांक निकालना है। मूलांक आप कैसे निकालेंगे? आपका जिस भी तारीख को जन्म हुआ है उसे लिखिए। यदि सिंगल डिजिट है, एक से नौ के बीच में है, तो सिंगल नंबर आपका ड्राइवर नंबर है, यानी कि मूलांक है। और यदि आपका किसी भी महीने की 11 से लेकर 31 तारीख तक का जन्म है तो इसको आपने सिंगल नंबर पे लेकर आना है। जैसे कि आपका किसी भी महीने की 15 तारीख का जन्म है तो एक और पाँच को आपस में ऐड करके छः नंबर आएगा, आपका छः नंबर मूलांक है। अब यदि आपका किसी भी महीने की 29 का बर्थ है तो टू प्लस नाइन करेंगे, इलेवन आएगा। इलेवन को भी हम सिंगल डिजिट में लाएंगे, वन प्लस वन यानी कि टू नंबर आपका ड्राइवर नंबर है। अब जो ये मूलांक निकल कर आया है, ड्राइवर नंबर आया है, इसके अकॉर्डिंग आपका क्या कैरियर होगा कैसे जान सकते हैं, मैं आपको एक से नौ नंबर तक सभी के बारे में एक एक करके बताऊंगी। सबसे पहले मूलांक एक, यानी कि किसी भी महीने की एक, दस, उन्नीस या अट्ठाईस तारीख का आपका जन्म है तो आपका मूलांक एक है। स्वामी ग्रह है सूर्य। क्या कैरियर आप बना सकते हैं? आप पॉलिटिक्स में जा सकते हैं, आर्मी में जा सकते हैं, किसी भी कंपनी में हेड पोस्ट को पा सकते हैं, government जॉब कर सकते हैं, टीचर्स बन सकते हैं।
अब यदि आपका किसी भी महीने की दो, ग्यारह, बीस और उनतीस तारीख का जन्म है तो आपका मूलांक है दो। आपके स्वामी ग्रह हैं चंद्रमा। क्या कैरियर होगा आपका? क्या लाइन चूज़ कर सकते हैं? आप सोशल वर्क कर सकते हैं, आप टीचिंग जॉब कर सकते हैं, आप बहुत अच्छे लॉयर बन सकते हैं, बहुत अच्छे वक्ता बन सकते हैं, गुड हीलर हो सकते हैं, मेडिकल लाइन में जा सकते हैं, म्यूज़िक, डांस को अपना कैरियर बना सकते हैं, बिजनेस कर सकते हैं, दूध, टेक्सटाइल, फैब्रिक, ये बिजनेस आपको बहुत अच्छे से सूट करेगा। तीन नंबर, यदि आपका किसी भी महीने की तीन, बारह, इक्कीस और तीस तारीख का जन्म है तो आपका मूलांक है तीन। स्वामी ग्रह है बुध। क्या कैरियर आप अपना सकते हैं? आप रियल एस्टेट का काम कर सकते हैं, आप आर्ट लाइन में जा सकते हैं, सिंगिंग, प्रॉपर्टी, कंसल्टेशन, बहुत अच्छे सिविल इंजीनियर बन सकते हैं, बैंकर बन सकते हैं, सी ए, सी एस कर सकते हैं, government जॉब कर सकते हैं और बहुत अच्छे एडवाइज़र होते हैं। मूलांक चार, किसी भी महीने की चार, तेरह, बाईस और इकतीस तारीख का आपका जन्म है तो आपका मूलांक है चार। स्वामी ग्रह है राहु। क्या कार्य करेंगे आप? बैंकिंग लाइन में जा सकते हैं, रियल एस्टेट का कार्य कर सकते हैं, रेलवेज़ में जा सकते हैं, बहुत अच्छे क्लर्क होते हैं, क्रिएटिव फील्ड अपना सकते हैं, इन्फोटेक लाइन में जा सकते हैं, बहुत अच्छे इंजीनियर हो सकते हैं, एस्ट्रोलॉजर बन सकते हैं, आर्मी, पुलिस ज्वाइन कर सकते हैं, government जॉब का काम कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स का काम कर सकते हैं। ये लाइन आपके लिए बहुत ही अच्छी रहेगी। मूलांक पाँच की बात कर लेते हैं। किसी भी महीने की पाँच, चौदह या तेईस तारीख का आपका जन्म है तो आपका मूलांक है पाँच। स्वामी ग्रह है बुध। क्या कैरियर आप अपना सकते हैं? तो ऐसे लोग बहुत अच्छे बिजनेसमैन होते हैं, इनकी मार्केटिंग बहुत अच्छी होती है, किसी भी कंपनी के सीईओ बन सकते हैं, ट्रैवलिंग का काम इन्हें बहुत सूट करता है, प्रोडक्शन हाउस बना सकते हैं, बहुत अच्छे लॉयर बन सकते हैं, ऑनलाइन मार्केटिंग कर सकते हैं, बहुत अच्छे कंसल्टेंट बन सकते हैं, सलाहकार बहुत अच्छे होते हैं। अब यदि किसी का छः, पंद्रह और चौबीस तारीख का जन्म है तो आपका मूलांक है छः। स्वामी ग्रह है शुक्र। ऐसे व्यक्ति क्या कैरियर चूज़ कर सकते हैं? आप होटल लाइन में जा सकते हैं, प्रोडक्शन हाउस बना सकते हैं, पॉलिटिक्स ज्वाइन कर सकते हैं, फिल्म लाइन में जा सकते हैं, सी ए, सी एस कर सकते हैं, डांस, मीडिया लाइन को ज्वाइन कर सकते हैं, ज्वेलरी का काम कर सकते हैं, बहुत अच्छे टीचर हो सकते हैं और खाने पीने का काम कर सकते हैं। ये काम आपको सूट करेगा।
मूलांक सात, किसी भी महीने की सात, सोलह या पच्चीस तारीख का आपका जन्म है तो आपका मूलांक बनता है सात। स्वामी ग्रह है केतु। ऐसे लोग क्या कैरियर अपना सकते हैं? ऐसे लोग इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम बहुत अच्छे से कर सकते हैं, बहुत अच्छे डेंटिस्ट बन सकते हैं, शेयर मार्केटिंग का काम कर सकते हैं, कंप्यूटर लाइन चूज़ कर सकते हैं, बहुत अच्छे रिसर्चर होते हैं, रियल स्टेट का काम कर सकते हैं, इंफॉर्मेशन का काम कर सकते हैं, बहुत अच्छे राइटर भी बन सकते हैं। ये कैरियर आप चूज़ करिए, आपके लिए बहुत अच्छे रहेंगे। मूलांक आठ, किसी भी महीने की आठ, सत्रह और छब्बीस तारीख का यदि आपका जन्म है तो आपका मूलांक बनता है आठ। स्वामी ग्रह है शनि। तो कौन सी लाइन चूज़ करनी चाहिए आपको? इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम आप कर सकते हैं, बहुत अच्छे साइंटिस्ट होते हैं, शेयर मार्केटिंग का काम कर सकते हैं, आयरन का काम कर सकते हैं, माइनिंग का काम कर सकते हैं, पेट्रोलियम का काम कर सकते हैं, बहुत अच्छे रिसर्चर होते हैं, बहुत अच्छे एस्ट्रोलॉजर बन सकते हैं और इनकी गवर्नमेंट जॉब भी हो सकती है, बहुत अच्छी जॉब होगी और हाई लेवल की जॉब कर सकते हैं। मूलांक नौ, जिनका किसी भी महीने की नौ, अठारह, सत्ताईस तारीख का जन्म है, उनका मूलांक बनता है नौ। स्वामी ग्रह है मंगल। आप कौन सी फील्ड, कौन सा कैरियर अपना सकते हैं? स्पोर्ट्स लाइन में जा सकते हैं, पुलिस में जा सकते हैं, आर्मी ज्वाइन कर सकते हैं, आई ए I P S बन सकते हैं, बहुत अच्छे सर्जन होते हैं, नेवी ज्वाइन कर सकते हैं, मैथमेटिशियन बन सकते हैं, कंप्यूटर लाइन को चूज़ कर सकते हैं, इंजीनियर, सिविल सर्विसेज, और यदि आप कोई बिजनेस करना चाहते हैं तो इलेक्ट्रॉनिक्स, टेक्निकल लाइन आप चूज़ कर सकते हैं। बर्ड के डीलर बन सकते हैं, तो ये कैरियर भी आपके लिए बहुत अच्छा है। तो मित्रों, ये थी जानकारी कि आप कैसे जान सकते हैं अपनी डेट ऑफ बर्थ से कि आपको कौन सी फील्ड अपनानी चाहिए, कौन सी कैरियर में आपका भविष्य बहुत अच्छा है, आप तरक्की कर सकते हैं। तो निकालिए, लिखिए अपनी डेट ऑफ बर्थ, अपना मूलांक यानी कि ड्राइवर नंबर निकालिए और चूज़ करिए आपको कौन सी लाइन लेनी चाहिए, किसमें आपका भविष्य अच्छा है। तो उम्मीद करती हूँ ये जानकारी आपके लिए बहुत ही लाभकारी साबित होगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों रिश्तेदारों में शेयर करें। वीडियो से संबंधित यदि आपका कोई प्रश्न है तो वीडियो के ही कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। अपने चैनल Astrofriend Anshu को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें। जय माता दी, आपका दिन शुभ हो।